फ्राइडे को जो मार्केट में रिकवरी हुई, जो लोग यूट्यूब मेंबरशिप से जुड़े हुए होंगे उन्हें पता होगा कि फ्राइडे मार्केट खुलने से पहले ही किस तरीके से हमने अलर्ट और किस तरीके से लर्निंग हमने मार्केट में उन लोगों को यूट्यूब मेंबरशिप में दी थी। अगर आप भी उस लर्निंग को चाहते हैं तो यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं ऐसे ही बेहतरीन लर्निंग के लिए। और Stock Market की किसी भी न्यूज़ के अपडेट के लिए हमारे Telegram और WhatsApp channel से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप रहेंगे सबसे आगे। चलते हैं वीडियो पर। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके? देखिए मार्केट में अच्छी खासी गिरावट भी हुई है, अराउंड nifty साढ़े छः परसेंट गिरा है और उसके बाद कल आपने रिकवरी भी देखी है। हम लगातार एक सीरीज के तौर पर आपके लिए वीडियो बना रहे हैं कि जहां पर मार्केट जब गिरता है तो कैसे मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर इसको गिराने में हेल्प करते हैं, या जब मार्केट बहुत गिर जाता है तो कैसे हम पहचानते हैं कि मार्केट शायद Bottom बना रहा है, यानी हिस्टोरिकल डेटा के बेसिस पर, और उसमें किस-किस तरीके से पैसा हम लगा सकते हैं। तो ये सीरीज़ की तीन चार वीडियो रिलीज हो चुकी है, आपने नहीं देखी हो तो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा। और आज वहाँ पर हम ये बताने वाले हैं कि जो एक सवाल है कल की तेज़ी के बाद कि क्या मार्केट का Bottom बन गया है, क्या हमें buy कर लेना चाहिए और नवंबर सीरीज कैसा रहता है, तो हम इन सब बातों को समेटेंगे कुछ डेटा फैक्ट के आधार पर वापस से, जो आपके लिए बिल्कुल एक लाइब्रेरी की तरह होने वाला है। अगर आपको पिछली सीरीज की तीन चार वीडियो पसंद आई होगी तो आज की वीडियो भी बिग आई ओपनर होगी कि कोई मार्केट बहुत ज़्यादा जब गिरता है ना तो कौन-कौन से फैक्टर को हम इकट्ठा करते हैं, कौन-कौन से फैक्टर को देखते हैं और तब डिसाइड करते हैं कि ओके शायद ऐसा हो सकता है। क्योंकि याद रखिए हंड्रेड परसेंट जैसी कोई भी चीज़ Stock Market में होती नहीं है, और Stock Market तो छोड़ दो, हमारी ज़िंदगी खुद हंड्रेड परसेंट नहीं है कि हम अभी जिंदा हैं, कल क्या हो सकता है कोई नहीं जानता है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट कर लें और बस प्यार देते रहें। तो हम पांच फैक्टर के बेसिस पर एनालिसिस करेंगे। पांच फैक्टर को पहले देखेंगे वन बाय वन, कौन क्या कह रहा है, और तब एक फाइनल समरी बनाएंगे। तो वो फाइनल समरी प्लीज मिस मत कीजिएगा। तो उसमें सबसे पहला डेटा है एफआईआई के शॉर्ट पोजीशन का, मतलब एफआईआई ने जो भी ट्रेड किया उसमें कितना एफआईआई ने शॉर्ट किया है। इस डेटा से पता चलता है कि नेक्स्ट मंथ क्या हो सकता है। तो अक्टूबर 2023 में एफआईआई का नेट शॉर्ट पोजीशन है 89% और हिस्ट्री में ये देखा गया है कि जब भी एफआईआई का शॉर्ट पोजीशन किसी मंथ में ज़्यादा होता है तो उसके बाद nifty में रैली आता है। इसका लाइव एग्जांपल आप देख सकते हैं कि मार्च मंथ में एफआईआई का शॉर्ट पोजीशन था 84% और उसके बाद मार्च Bottom से nifty अप्रैल मंथ में अप्रॉक्स 1100 पॉइंट बढ़ा था। इसके पहले जून 2022 में एफआईआई का शॉर्ट पोजीशन था 85%, उस वक्त भी अराउंड 1100 पॉइंट के पास में nifty बढ़ी थी। सितंबर 2022 में एफआईआई का शॉर्ट पोजीशन था 87%, nifty अराउंड 900 पॉइंट बढ़ी थी और अब अक्टूबर में ये नेट पोजीशन है 89%। तो हिस्टोरिकल डेटा कह रहा है कि नवंबर में मार्केट के लिए गुड्डी गुड्डी वाली न्यूज है।
इसके बाद सेकेंड डेटा है एफ एन ओ रोल ओवर का। रोल ओवर के बाद डेटा से हमें ये पता चलता है कि फ्यूचर एंड ऑप्शन का कितना सेम पोजीशन नेक्स्ट मंथ में कैरी हुआ है। इसको समझिए कि मान लीजिए आप अक्टूबर मंथ में nifty का एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए हुए हैं, मतलब sell किए हुए हैं, राइट। तो अब अक्टूबर मंथ की एक्सपायरी आ गई है और आपको लग रहा है कि नेक्स्ट मंथ भी मार्केट डाउन रहेगा, तो आप इस मंथ का कॉन्ट्रैक्ट स्क्वायर ऑफ करके नेक्स्ट मंथ का कॉन्ट्रैक्ट sell कर सकते हैं। मतलब आप सेम पोजीशन नेक्स्ट मंथ में कैरी कर लिए। इसी को क्या कहा जाता है? रोल ओवर करना। अब आप जब रोल ओवर समझ गए हैं तो वापस से टॉपिक पे आते हैं कि फर्स्ट पॉइंट में हमने देखा कि एफ आई आई का नेट शॉर्ट पोजीशन काफ़ी हाई है और अक्टूबर मंथ में मार्केट गिरा भी है, मतलब ट्रेडर शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किए हुए हैं। अब अगर एफ एन ओ का रोल ओवर परसेंटेज हाई हुआ तो इसका मतलब होगा जो ट्रेडर अक्टूबर मंथ में शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किए थे वो नवंबर मंथ में भी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर रहे हैं और ये मार्केट के लिए अच्छा नहीं होगा। और ठीक इसका उल्टा अगर रोल ओवर परसेंटेज लो होगा तो इसका मतलब हुआ कि अक्टूबर में जो ट्रेडर शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किए थे वो नवंबर में अपना सेम पोजीशन नहीं कैरी कर रहे हैं, मतलब अब शॉर्ट नहीं कर रहे हैं, तो ये होगा पॉजिटिव। तो ये था F N O roll over percentage का मार्केट के साथ कनेक्शन। अब डेटा समझ लेते हैं। जुलाई में रोल ओवर परसेंटेज था 84% और nifty अगस्त मंथ में अप्रॉक्स 560 पॉइंट गिरा। इसके बाद अगस्त मंथ में परसेंटेज रोल ओवर था 78%, nifty फर्स्ट सितंबर से 15 सितंबर तक 960 पॉइंट बढ़ा। इसके बाद 15 सितंबर से 29 सितंबर तक 580 पॉइंट गिरा। यहां आपने नोटिस किया कि जुलाई से अगस्त में रोल ओवर परसेंटेज कम हुआ तो nifty सितंबर मंथ के फर्स्ट 15 दिन में अच्छा रैली किया। इसके बाद सितंबर मंथ में रोल ओवर परसेंटेज था 76% और अक्टूबर मंथ के स्टार्टिंग में nifty 170 पॉइंट के आसपास बढ़ा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जब जुलाई मंथ में एफ एन ओ का परसेंटेज रोल ओवर 80% से ऊपर था तो मार्केट फॉल हुआ था, और जब परसेंटेज रोल ओवर कम हो रहा है तो nifty में पॉजिटिव सेंटीमेंट दिख रहा है। और ओवरऑल पिछले तीन महीने के एवरेज रोल ओवर परसेंटेज को देखें तो 79% और अक्टूबर मंथ का अभी तक का रोल ओवर परसेंटेज 69.49%, मतलब रोल ओवर परसेंटेज पिछले मंथ से भी नीचे है, पिछले तीन मंथ के एवरेज से भी नीचे है। तो इतने सारे एग्जाम्पल से क्लियर है कि भैया लोग कैरी नहीं कर रहे हैं, तो मार्केट के लिए अच्छी बात है। अब थर्ड पॉइंट और फोर्थ पॉइंट जो टेक्निकल है उस पे आते हैं। तो थर्ड में rsi का चार्ट देख रहे हैं। जब rsi बॉटम लाइन 30 को टच कर रहा है या 30 से नीचे जाकर रिवर्स आता है तो मार्केट में रिकवरी होती है। अभी nifty का डेली टाइम फ्रेम में rsi 27 तक गया और अभी 34.99 के पास चल रहा है, मतलब रिकवरी दिख रहा है। तो ये तीसरा डेटा है जिससे ये अनुमान लगाया जाता है कि शायद nifty Bottom आउट हो चुका है। अब अगला दो डेटा भी इंटरेस्टिंग है, मगर उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके मोटिवेट तो कीजिए। आपके लिए बहुत प्यार से, दिल से, एकदम मैंगो पीपल की भाषा में हम कंटेंट बनाते हैं कि आपको समझ में आ सके। एंड आई होप वो सीरीज जिन्होंने देखी होगी मज़ा आया होगा, नहीं देखी है तो ज़रूर देखें। फोर्थ डेटा भी टेक्निकल है। आपके स्क्रीन पर nifty का चार्ट दिख रहा है, उस पर 200 डीएमए का इंडिकेटर लगा हुआ है, जिसमें 200 डीएमए है 18,612। हिस्टोरिकल डेटा कहता है कि मार्केट 200 डीएमए को रिस्पेक्ट करता है, मतलब अगर nifty 200 डीएमए के ऊपर है तो 200 डीएमए स्ट्रांग सपोर्ट माना जाता है, और अगर nifty 200 डीएमए के नीचे है तो 200 डीएमए को स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस माना जाता है। और इसके अकॉर्डिंग nifty का अगला मेजर सपोर्ट क्या हो गया, 18,600 के पास का। इसके अलावा टेक्निकल प्राइस के बेसिस पर आप देख सकते हैं कि 18,612 से 18,900 तक nifty पहले भी इस रेंज में रुका है और इसके बाद न्यू हाई लगाया था। तो जैसे सबसे पहले दिसंबर 2022 में nifty 18,900 के पास था, फिर इस लेवल से nifty नीचे गिरा, उसके बाद जून 2023 में nifty फिर इस रेंज से आया और कुछ दिन इसी रेंज में कॉन्सोलिडेट किया, इसके बाद अपसाइड में ब्रेकआउट हुआ और न्यू हाई बना। और जब वापस nifty उसी रेंज में आ गया है तो मतलब as per this historical price action होने के चांस दिख रहे हैं, और वो कंडीशन बताता है कि अगर हिस्ट्री सही है तो वापस से रिकवर हो सकता है। बट ये सब क्या है, एक हिस्टोरिकल डेटा है, कोई बाइंग सेलिंग की एडवाइस नहीं है। ये सब जितना भी टेक्निकल एनालिसिस का टर्म मैंने आपको बताया, ये सब यूज होते हैं मार्केट के प्राइस एक्शन को एनालिस करने के लिए, और जो भी इस मार्केट से कमाना चाहते हैं उन्हें टेक्निकल सीखना पड़ता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे किसी प्रोफेशन से कमाने के लिए उस प्रोफेशन का स्किल होना ज़रूरी है, वैसे ही Stock Market से कमाने के लिए टेक्निकल एनालिसिस आना ज़रूरी है। और आप हमारी 10 नवंबर की stock market master class zero to hero को सीखकर एक बिगनर से एक्सपर्ट बन सकते हैं, और आप भी बिल्कुल यही अप्रोच, यही थॉट प्रोसेस लाकर हर कुछ खुद से एनालिसिस कर सकते हैं, और साथ में मिलता है मेंटर का सपोर्ट सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कर सकते हैं और हमारी टीम से आप बात कर सकते हैं। तो चार पॉइंट से अब तक हम समझ गए कि क्यों ऐसा हिस्ट्री बता रही है कि nifty Bottom के आसपास आ चुका है। फिफ्थ पॉइंट है india vix का। india vix एक वोलेटिलिटी इंडेक्स है, इसे मार्केट का वोलेटिलिटी पता चलता है और मार्केट का india vix के साथ निगेटिव रिलेशन होता है, मतलब अगर india vix बढ़ेगा तो nifty निगेटिव जाएगा। तो ये डेटा आपको मार्केट में क्लियरली दिखेगा कि कोरोना में जब nifty में फॉल हुआ था उस वक्त india vix 86.63 पे चला गया था और अभी 10.90 पे है, राइट, जो आपके सामने चार्ट पर दिख रहा है। हमने इसीलिए हर एक चीज़ को हम क्या करते हैं, जब भी कुछ बताते हैं ना चार्ट के साथ दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपको ये ना लगे यार ये चार्ट कहाँ है, सब कुछ प्रैक्टिकल लाइव देखो, फील करो, मजा करो। तो अभी india vix 200 डीएमए के रेसिस्टेंस फेस करके नीचे की तरफ जा रहा है और काफ़ी दिन से india vix 9.90 से 12.69 के रेंज में था, अब अपने हायर रेंज से नीचे की तरफ मूव कर रहा है, मतलब india vix नीचे जा रहा है, तो इसका मतलब है कि nifty ऊपर जा सकता है। तो इन सभी पांच पॉइंट और डेटा की वजह से ऐसा हिस्टोरिकल कहा जा सकता है कि nifty भैया अपने Bottom के पास शायद आ चुकी है, शायद रिकवरी कर सकती है। वैसे आपको क्या लगता है कमेंट में बताइए। लेकिन यहाँ पर अब आपका दूसरा सवाल हो सकता है कि सर सब तो सही है, पैसा कैसे लगाएं, ये भी बता दीजिए, राइट है ना, पैसा कैसे लगाएं ये भी बता दीजिए। तो इसमें हमने कल ही वीडियो बनाई थी कि इस गिरावट में पैसा कैसे लगाते हैं, कैसे सोचते हैं, कैसे टुकड़ों में लगाते हैं, राइट। वो जरूर वीडियो देखिएगा, पूरी फिल्म क्लियर हो जाएगी। और इसीलिए मैंने कहा ये पूरी सीरीज है आपके लिए जो आपको सिर्फ इस गिरावट में नहीं, आगे आने वाले मार्केट के गिरावट में भी बहुत देखने संभलने का नज़रिया देती है और आप कभी डरेंगे नहीं अगर इन वीडियो को आप लाइब्रेरी में डाल लेंगे तो। बस लाइक कीजिए, प्यार दीजिए, मोहब्बत दीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत। अब हर एक आईपीओ, चाहे एसएमई का हो या मेन बोर्ड का हो, उसकी हर एक छोटी से छोटी अपडेट आपको हमारी ब्लॉग पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों में पढ़ने पे मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक को सेव कर लीजिए, लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। बहुत मेहनत से हर एक आईपीओ की सारी अपडेट हम आपके लिए लाते हैं और बहुत कुछ मिलने वाला है।